Hey yo what's up guys, welcome back to the channel everyone. Well IPL 2022 में Mega Auction होने वाला है और इसका मतलब यही है कि टीमें बहुत जोरों शोरों से प्लेयर्स के पीछे पड़ने वाली है, क्योंकि ऑलमोस्ट हर टीम के पास वही तीन या चार प्लेयर्स है जिनको रिटेन किया है। इसके अलावा उनको पूरी स्क्वाड यहां पर तैयार करनी है IPL 2022 के Mega Auction में। और Mega Auction में सबसे ज्यादा बोली यहां पर लगने वाली है I guess allrounders पे ही। तो चलो आज के इस वीडियो में देखते हैं कि IPL 2022 के Mega Auction में कौन से वो Top 5 Foreign All Rounders है जिनके ऊपर पैसे बरसने वाले हैं। आज top 5 foreign allrounders to watch out in IPL 2022 mega auction के बारे में बात करते हैं। इस लिस्ट की शुरुआत करते हैं। नंबर एक पे मैंने जिस ऑलराउंडर का नाम रखा है वो है Australian allrounder Mitchell Marsh. Mitchell Marsh दो करोड़ रुपए की बेस प्राइस में इस IPL auction में रहने वाले हैं और इनकी प्राइस इससे कहीं ज्यादा होने वाली है। यस, मिचेल मार्श इस IPL auction में करीब सात या आठ करोड़ रुपए में बिक सकते हैं। आठ करोड़ रुपए मिनिमम I guess इनको मिलने वाले हैं, क्योंकि मिचेल मार्श का रीसेंट फॉर्म बहुत ज्यादा अच्छा चल रहा है। ऑस्ट्रेलिया हो, बिग बैश लीग में पर्थ स्कॉचर्स हो, सभी टीमों के लिए ये बहुत अच्छा करते आ रहे हैं। बिग बैश लीग में अभी कुछ उन्होंने छह इनिंग्स में 300 या 400 रन मारे हैं, जहां पर एक सेंचुरी भी शामिल है। और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप उठा के देख लो, ऑस्ट्रेलिया के लिए इंटरनेशनल्स उठा के देख लो, Mitchell Marsh is in dream form. और मिचेल मार्श दो करोड़ रुपए की बेस प्राइस में इस IPL auction में आने वाले हैं। एक मार्की प्लेयर है और मिचेल मार्श इस ऑक्शन में बहुत अच्छी बोलियां गेन कर सकते हैं, बहुत अच्छी बिडिंग वॉर इनके ऊपर हो सकती है। तो नंबर एक पे मैंने यहां पर रखा है मिचेल मार्श को। नंबर दो पे इस लिस्ट में है West Indian allrounder Jason Holder. Jason Holder एक ऐसा प्लेयर है जो आपको आ, कहीं पर भी बैटिंग करके दे सकता है। मतलब हाँ, जेसन होल्डर के पास बैटिंग है, ये नंबर छह पे, सात पे, आठ पे कहीं पर भी आपको फिनिशिंग करके दे सकता है। अगर आप इनको ऊपर खिलाना चाहो तो वो भी कप्तान कर सकते हैं, देखते हैं क्या होगा। और जेसन होल्डर आपको बॉलिंग भी पावर प्ले ओवर्स में भी करके दे देंगे, डेथ ओवर्स में भी करके दे देंगे। तो Jason Holder is a great asset. 1.5 crore rupees के बेस प्राइस पे जेसन होल्डर का नाम लिस्टेड है और जेसन होल्डर इससे कहीं ज्यादा कमाने वाले हैं। I guess Jason holder के ऊपर इस बार पांच से छह करोड़ रुपए टीमें दे सकती हैं। पांच करोड़ रुपए I think Jason holder की एक अच्छी प्राइस हो सकती है। तो जेसन होल्डर भी यहां पर होने वाले हैं IPL 2022 के Mega Auction में एज अ Foreign All Rounder और बहुत अच्छा ये कर सकते हैं। तो जेसन होल्डर हो गए। नंबर तीन पे इस लिस्ट में मैंने रखा है मोइजेस हेनरिकेस को। एक करोड़ रुपए की बेस प्राइस पे, मात्र एक करोड़ रुपए की बेस प्राइस पे मोइजेस हेनरिक्स लिस्ट हुए हैं और I think ये एक स्टील बाय हो सकते हैं। पिछली बार भी आ, कुछ शायद पंजाब किंग्स ने इनको खरीदा था 4.2 या 4.8 करोड़ में। आरसीबी और मोइजेस I आरसीबी और पंजाब किंग्स के बीच में मोजेस हेनरिक्स को लेकर बिडिंग हो रही थी। इस साल भी मोजेस हेनरिक्स अच्छी यहां पर पैसे कमा सकते हैं। मोजेस हेनरिक्स अभी अच्छी फॉर्म में भी चल रहे हैं, बिग बैश लीग में भी इन्होंने अच्छा करा है, तो Henriques can be a good asset. चार करोड़ रुपए इनको इस साल IPL 2022 के Mega Auction में मिल सकते हैं। तो मोजेस हेनरिक्स ऑस्ट्रेलियन ऑलराउंडर चार करोड़ रुपए मुझे लग रहा है मिल जाएंगे। नंबर चार पे इस लिस्ट में मैंने रखा है लियम लिविंगस्टोन को। इंग्लैंड ऑलराउंडर लियम लिविंगस्टोन मात्र एक करोड़ रुपए के बेस प्राइस में इस IPL auction में लिस्टेड है। और हाँ, लियम लिविंगस्टोन के ऊपर भी पैसे लगने वाले हैं। लियम लिविंगस्टोन बहुत अच्छा एसेट है, ये आपको मिडिल ऑर्डर में भी बैटिंग करके दे देंगे। अगर आपको ओपन करवाना है तो ओपन भी करवा सकते हो, जहां बैटिंग करने को बोलोगे ये वहां पर बैटिंग कर लेंगे। और मिडिल ओवर्स में आपको ये बॉलिंग करके भी दे देंगे। आपको ये तीन चार ओवर्स, तीन चार ओवर्स तो नहीं, चलो दो या तीन ओवर निकाल के आपको दे देंगे। आ, मतलब हैंडी स्पिन बॉलिंग कर सकते हैं, आ, मतलब गोल्डन आर्म टाइप मान सकते हो आप। कभी कभी आते हैं और विकेट्स पे विकेट्स चटका के ले जा सकते हैं और ये बैटिंग तो बहुत अच्छी करते हैं। तो लियम लिविंगस्टोन एक करोड़ की बेस प्राइस पे लिस्ट है, नंबर चार पे इस लिस्ट पे मैंने रखा है। और नंबर पांच पे आखिरी प्लेयर, थोड़ा सोच समझ के दो प्लेयर्स के बीच में मैं कंफ्यूज कंफ्यूज्ड था, शाकिब अल हसन या फिर मोहम्मद नबी। मैं गया हूं शाकिब अल हसन की तरफ। दो करोड़ रुपए की बेस प्राइस पर शाकिब अल हसन इस IPL auction में लिस्टेड है। पिछले सीजन केकेआर से हालांकि ज्यादा मैचेस इन्होंने खेले नहीं, लेकिन हाँ अच्छी प्राइस में ये बिके थे। और इस सीजन आई थिंक वही चार करोड़ रुपए, साढ़े तीन या चार करोड़ रुपए शाकिब अल हसन इस सीजन भी ले सकते हैं। हैंडी मिडिल ऑर्डर बैट्समैन है, मतलब मिडिल ऑर्डर में ये बैटिंग कर लेंगे, हिटिंग वगैरह ठीक है उतनी अच्छी तो नहीं, लेकिन इनकी बॉलिंग अच्छी है। शाकिब अल हसन ये आपको पूरे चार ओवर डाल के देंगे और इकोनॉमी रेट भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। पावर प्ले में भी ये बॉलिंग कर सकते हैं और मिडिल ओवर्स में तो ऑब्वियसली ये बॉलिंग करेंगे। तो शाकिब अल हसन भी इस लिस्ट में शामिल है। और नंबर पांच पे मैंने allrounders to watch out, foreign allrounders to watch out में शाकिब अल हसन रखा है। तो वहां पांच प्लेयर्स में आपको वापस से गिना दूं, top five foreign allrounders in IPL 2020 mega auction. Number one Mitchell Marsh, number two Jason Holder, number three Moises Henriques, number four Liam Livingstone, number five Shakib Al Hasan. अब आपको क्या लगता है कौन सा फॉरेन ऑलराउंडर सबसे ज्यादा पैसे कमाएगा इस IPL 2022 के Mega Auction में? नीचे कमेंट करके बता देना। मेरी तरफ से यही वीडियो थी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर देना। मैं मिलूंगा IPL 2022 के ढेर सारे कंटेंट के साथ इस चैनल पे। अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक और शेयर कर देना। बाय बाय, ठीक है।